Etha के शहर कोतवाली क्षेत्र के रेलवे रोड पर निजी डेंटल क्लिनिक में जमकर हंगामा हुआ। एक युवती ने डेंटल क्लिनिक की रिसेप्शनिस्ट पर परीक्षा के नाम पर कमरे में बंद करने का आरोप लगाया। इस बात को लेकर दोनों युवतियों में जमकर विवाद हुआ और आरोप लगाने वाली युवती के परिजन भी पहुँच गए। वहीं रिसेप्शनिस्ट का कहना है कि उस पर झूठा आरोप लगा है। युवती खुद पूरी रात कहीं गायब थी।
आरोप इसलिए लगा रही है, पूरी रात एक तो गायब रही है, पूरी रात हमने घर नहीं गई है, इसलिए आरोप लगा रही है। सुबह जब वो घर गई है तो घर वालों ने पूछा है पूरी रात कहाँ रही हो तुम, तो उसने मेरा इल्ज़ाम लगा दिया कि क्लिनिक में मैंने उसे पूरी रात बंद रखा।
हंगामे की सूचना के बाद मौके पर पहुँची Police ने मामले को संदिग्ध बताकर जाँच शुरू कर दी है।
मामला है ये, इसमें एक लड़की ने आरोप लगाया कि उसको क्लिनिक में शाम को बंद कर दिया गया था, पूरी रात वहाँ पर रही थी। लेकिन प्रथम दृष्टया जांच में आरोप सही नहीं पाए जा रहे हैं, इनका कुछ और विवाद है, इस पर पूरी तहकीकात की जा रही है, जो भी तथ्य सामने आएंगे फिर बताया जाएगा।
अब ये मामला झूठा है या सच्चा कि पीड़िता पूरी रात बंद थी तो ये जांच के बाद ही पता चल पाएगा। फिलहाल मामला संदिग्ध है। Etha से संजीव कुमार, Punjab केसरी टीवी।